मैं एक निवेदन करता हूं, ये कांग्रेस पार्टी अपने नाम को बदले, आईएनसी को बदल करके एएनसी कर दे। ये अपने आप को आईएनसी कहती है, आज मैं कहता हूं ये अपने आप को एएनसी कहे, एंटी नेशनल क्लब हाउस। ये एक ऐसा क्लब हाउस है जिसमें सारे लोग मोदी जी से घृणा करते करते, घृणा करते करते आज हिंदुस्तान से घृणा कर बैठे हैं। ये वही कांग्रेस पार्टी है जिसमें पी चिदम्बरम कह रहे थे कि आर्टिकल 370 इसलिए हटाया गया क्योंकि जम्मू कश्मीर जो है वो मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र है। तुष्टिकरण की पराकाष्ठा को आप देखिए। बंधुगण, केवल इस पैटर्न में पाकिस्तान हो ऐसा नहीं है। इस टूल किट में चाइना पाकिस्तान एक्सेस भी था। इस टूल किट में 2008 में जो एमओयू साइन किया गया सोनिया जी और राहुल जी द्वारा, और काफी डोनेशन, करोड़ों में डोनेशन जो कांग्रेस के अकाउंट में चाइना से आया, ये सब यूँ ही नहीं हुआ है। ये सब उसका हिस्सा है कि हम मिलके किस प्रकार भारतवर्ष को नीचे दिखाएँगे। कश्मीर में आर्टिकल 370 पुनः स्थापित करने के लिए चीन, पाकिस्तान इत्यादि के साथ मिलकर काम करेंगे। ये 2008 में एमओयू का भी हिस्सा है। और आपको याद होगा डोकलाम का जब स्टैंड ऑफ हुआ था, पूरा ये गांधी का कुनबा, ये तथाकथित गांधी का कुनबा जो है, ये प्रियंका जी, राहुल जी, वाड्रा जी और भी सब जी, वो सारे के सारे चाइनीज टेंट के नीचे मिले थे। पहले तो मना कर रहे थे, बाद में जब फोटो आ गया और मीडिया ने फोटो चला दिया तब हाथ खड़े करके हाँ हम वहाँ थे। आप बताइए ये किस प्रकार की राजनीति कांग्रेस पार्टी कर रही है। आज भारतीय जनता पार्टी इस मंच से आज हम ये डिमांड करते हैं कि दिग्विजय सिंह जी ने पाकिस्तान के एक पत्रकार को जिस प्रकार से मोदी के हटने के बाद भारत कैसा होगा, उसमें हम आर्टिकल 370 को बहाल कर देंगे। इस पर सोनिया गांधी जो कि अभी कार्यकारी अध्यक्ष हैं और राहुल गांधी जिनको भविष्य में वो अध्यक्ष बनाना चाहते हैं शायद कांग्रेस पार्टी, दोनों क्या सोचते हैं? क्या ये कांग्रेस का राय है या नहीं है? हम चाहते हैं इसमें राहुल जी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके देश को संबोधित करें और इस सच्चाई को देश के सामने रखें। बहुत बहुत धन्यवाद। ये सवाल हो तो पूछे।
सर, दिग्विजय सिंह ने जब ये बात कही, जब ये खबर चली, उसके बाद में उन्होंने ट्वीट करके कुछ सफाई भी दी। उन्होंने कहा कि शैल और कंसीडर में फर्क होता है, अनपढ़ लोगों की जमात को ये पता ही नहीं है।
ये क्या शैल कंसिडर, क्या अंग्रेजी, वो अंग्रेजी के मास्टर बने हुए हैं। देखिए, शैल कंसिडर कुछ नहीं होता है। We all know that he is anti Indian. ये शैल कंसिडर या अंग्रेजी का क्लास ना खोलें, बिल्कुल स्पष्टता के साथ बताएँ उन्होंने ये क्यों कहा कि आर्टिकल 370 को वो बहाल करेंगे। उन्होंने एक Pakistani journalist को, जब उस जर्नलिस्ट ने कहा कि मोदी के हटने के बाद, उनको वहीं रोकना चाहिए था कि आप कौन है, मोदी के हटने के बाद हम क्या करेंगे, ये तो डेमोक्रेटिक कंट्री है, हम डेमोक्रेटिक तरीके से काम करते हैं। तो ये शाल और कंसिडर इस प्रकार की अगर अंग्रेजी का विषय है तो वो शशि थरूर जी को बताएं, हमें ना बताएं।
और कोई क्वेश्चन?
अरविंद केजरीवाल कोरोना मैनेजमेंट को लेकर अभी उन्होंने बयान दिया है, कहा है कि काफी दिक्कत थी उस वक्त और अभी तैयारी पूरी कर रहे हैं थर्ड वेव के लिए।
देखिए, अभी अरविंद केजरीवाल जी जो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और उन्होंने प्रेस के माध्यम से संबोधित करते हुए कहा कि वो दिन रात युद्ध स्तर पे थर्ड वेव की तैयारी कर रहे हैं, टैंकर इत्यादि ला रहे हैं, ऑक्सीजन प्लांट भी बना रहे हैं, वो सब कुछ कर रहे हैं। मगर हम तो इसमें राजनीति नहीं करना चाहते हैं और ना ही इस विषय को लेकर हम लोग रोज टीवी पे आते हैं। मगर चूंकि आपने सवाल पूछा है, अरविंद जी अगर यही तैयारी सेकेंड वेव से पहले कर लेते तो कितना बढ़िया होता, सेकेंड वेव ही नहीं होता। सेकेंड वेव से पहले वो केवल एडवर्टाइजमेंट करते थे और हर दिन टीवी ऑन करिए तो सुबह दोपहर शाम हमेशा टीवी पे दिखते थे। हजार करोड़ रुपए उन्होंने टीवी के एडवर्टाइजमेंट पे खर्चा किया। हम तो बहुत सम्मान के साथ, क्योंकि हम राजनीति में विश्वास नहीं रखते हैं, टकराव में बिल्कुल विश्वास नहीं रखते। हम तो चाहते हैं कि यही हजार करोड़ रुपए अगर उन्होंने खर्च किया होता तो ऑक्सीजन डिलीवरी भी होती घर घर पे और फल फ्रूट भी घर घर पहुंच जाते लोगों के, सब लोग स्वस्थ होते। आज वो एक एडवर्टाइजमेंट चल रहा है कि बहुत सारे ऑक्सीजन के सिलेंडर रखे हुए हैं और अरविंद केजरीवाल जी मास्क पहन के उन ऑक्सीजन सिलेंडर के बीच में चल रहे हैं, कभी आ रहे हैं कभी जा रहे हैं, और वो बोल रहे हैं कि हम तैयारी कर रहे हैं। मगर सेकेंड वेव के समय तो आप बोल रहे थे कि हमें तो केंद्र सरकार काम नहीं करने दे रही है। आज आप बोल रहे हैं हम ऑक्सीजन प्लांट लगा रहे हैं, ऑक्सीजन सिलेंडर हम प्रोक्योर कर रहे हैं। आज तो मोदी जी नहीं रोक रहे हैं। मोदी जी ने फरवरी के महीने में ही दिल्ली सरकार को कोरोना के।